इस वीडियो के अंदर हम कक्षा बारह chemistry रसायन विज्ञान का चैप्टर टू Solution, जिसकी जो Worksheet आपके पास आई है इक्कीस नौ दो हज़ार इक्कीस, मतलब इक्कीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को जो आपकी Worksheet मिली है उसका पूरा Solution हम देखेंगे। तो पहला प्रश्न है, विलेयता किसे कहते हैं? तो आपको बताना है विलेयता किसे कहते हैं। तो इसका उत्तर है, ये आप देख सकते हैं, किसी रसायन या यौगिक की किसी द्रव में घुल जाने की क्षमता को विलेयता या घुलनशीलता कहते हैं। किसी रसायन या यौगिक की किसी द्रव में घुल जाने की क्षमता को ही क्या कहते हैं? विलेयता या घुलनशीलता कहते हैं। जो पदार्थ घुलता है उसे विलेय कहते हैं, जिसमें घोला जाता है उसे विलायक कहते हैं। विलेय को विलायक में घोलने से विलयन प्राप्त होता है। विलेय पदार्थ ठोस, द्रव या गैस कुछ भी हो सकता है। तो ये पहले प्रश्न का उत्तर है। दूसरा प्रश्न है, NaCl जल में आसानी से घुल जाता है जबकि बेंजीन में नहीं घुलता। NaCl जो जल में तो घुल जाता है लेकिन बेंजीन में नहीं घुलता है, इसे हमें बताना है। तो इसके कारण हमें बताने हैं। देखिए आप इस प्रश्न का उत्तर, दूसरे प्रश्न का, तो ये है आपके सामने दूसरा प्रश्न का उत्तर। जल में NaCl की जल योजन एंथैल्पी इसकी जालक एंथैल्पी की अपेक्षा उच्च होती है, अतः यह जल में विलय होता है, जबकि बेंजीन में इसकी विलायक संयोजन एंथैल्पी जालक एंथैल्पी अपेक्षाकृत बहुत कम होती है, अतः NaCl बेंजीन में अविलय होता है, यानी विलय नहीं होता है। अब आप देखिए NaCl, NaCl जो है उसको अगर हम तोड़ते हैं तो ये बनता है Na plus plus A minus. ये आयनिक यौगिक है। ये क्या है? एक आयनिक यौगिक है। और जब हम H2O जल का देखते हैं तो H2O को अगर आप तोड़ेंगे तो उसका क्या बनता है आप देखिए, H plus plus O H minus, ये आपका ध्रुवीय विलायक होता है। और आपको पता हो तो आप देखिए इसके अंदर बेंजीन के लिए आप ये इसकी संरचना हो जाएगी, ये बेंजीन। तो अब बेंजीन को आप देखेंगे तो ये आयनों में ये नहीं टूटता है, ये जो है वो आयनों में नहीं टूटता है, जबकि NaCl आयनिक यौगिक है और H2O जल जो है वो ध्रुवीय विलायक होता है और आयनिक यौगिक ध्रुवीय विलायक में विलय हो जाते हैं। आयनिक यौगिक जो है वो ध्रुवीय विलायक में विलय हो जाते हैं, जबकि ये अध्रुवीय विलायक में विलय नहीं होते हैं। ठीक है ना। तो ये इस दूसरे प्रश्न का उत्तर था। मैं आपको इससे लिख के भी बता देता हूँ। यहाँ पे आप देखिए NaCl जो है आपका Na plus plus A minus इसमें टूटता है, इसे क्या कहते हैं? आयनिक यौगिक।
यौगिक कहा जाता है ना, आयनिक यौगिक इसे कहा जाता है। दूसरा हमारा जल एच टू ओ, इसका अगर आप देखेंगे तो H plus O H minus, ये इसे क्या कहते हैं, ध्रुवीय विलायक कहते हैं, विलायक, ठीक है ना, ये ध्रुवीय विलायक है आपका। और बेंजीन का आप देखिए तो बेंजीन का ये आपका बन जाएगा। तो बेंजीन को अगर आप देखेंगे तो ये क्या है, ये आयनों में नहीं टूटता है, ये आयनों में नहीं टूटता है, नहीं टूटता है, ठीक है ना। और जो आयनिक यौगिक है, जो आयनिक यौगिक है वो ध्रुवीय विलायक में विलय होता है, जबकि आयनिक यौगिक अध्रुवीय, ये क्या है, अध्रुवीय है, ये अध्रुवीय विलायक है, तो अध्रुवीय विलायक में ये विलय नहीं होता है, तो अविलय होता है ये अध्रुवीय बेंजीन के अंदर। तो ये इसका उत्तर था। अब तीसरा प्रश्न है, तीसरा प्रश्न देखिए आप, तीसरा प्रश्न है, ठोसों की द्रवों में विलेयता पर ताप के प्रभाव को समझाइए। तो ठोसों की द्रवों में विलेयता पर ताप के प्रभाव को हमें समझाना है। तो सबसे पहले आप इसका तीसरे का उत्तर देखिए, ठोसों की द्रवों में विलेयता आप देखिए सबसे पहले, एक निश्चित ताप पर 100 ग्राम द्रव विलायक में घुली हुई विलेय ठोस की ग्रामों में अधिकतम मात्रा ही ठोस की द्रव में विलेयता कहलाती है, ठीक है ना। ताप का प्रभाव अभी आप देखिए इसमें, तो ला सेतेलिए के अनुसार, ला सेतेलिए के अनुसार आप देखिए, विलेय ठोस को द्रव विलायक में घुलने पर ऊष्मा का अवशोषण होता है, तो ताप बढ़ने पर ठोसों की द्रवों में विलेयता बढ़ती है। उदाहरण N H four C L, K C L, A G N O three, K N O three, K L की जल में विलेयता ताप बढ़ाने पर बढ़ती है, ठीक है ना। ये तीसरे प्रश्न का उत्तर है, आप यहाँ से देख सकते हैं। चौथा प्रश्न देखिए आप, हेनरी का नियम लिखिए। तो हेनरी का नियम हमें बताना है, तो हेनरी का नियम आप देखिए, ये आपका हेनरी का नियम है। हेनरी का नियम, किसी नियत ताप पर किसी द्रव के निश्चित आयतन में घुल सकने वाली किसी गैस की मात्रा उस गैस के उस द्रव के साथ साम्यावस्था की स्थिति में आंशिक दाब के समानुपाती होती है। प्रतिबिंब यह है कि घुलने वाली गैस उस द्रव के साथ कोई रासायनिक क्रिया ना करे, ठीक है ना। ये इसका सेम वर्ड है, तो आपको ये इसमें याद रखना है। अगर इसको दूसरे शब्दों में इस परिभाषा को कैसे कहते हैं, ये देखिए आप, किसी गैस की जो किसी गैस की किसी द्रव में घुलनशीलता उस गैस के उस द्रव के ऊपर स्थित आंशिक दाब के समानुपाती होती है। ये दूसरे शब्दों में इसको समझाया गया है, पर आपको इसी में ही आपको याद रखना है हेनरी का नियम। अब पांचवा और आखिरी प्रश्न है आपका Worksheet 2021 का, ये 21 तारीख का, हेनरी के नियम के अनुप्रयोग लिखिए। तो हेनरी का जो नियम है उसके अनुप्रयोग बताने हैं। तो मैंने इसमें तीन अनुप्रयोग बताए हैं आपको, तो आप ये तीन अनुप्रयोग भी नोट कर सकते हैं। तो आप देखिए इसका भी, हेनरी नियम के अनुप्रयोग। सबसे पहला है सोडा जल एवं शीतल पेयों में CO2 की विलेयता बढ़ाने के लिए बोतल को अधिक दाब पर बंद किया जाता है, ये अनुप्रयोग है इसका पहला। और गोताखोर द्वारा सांस लेने के लिए उपयोग किए जाने वाले टैंकों में हीलियम HE मिलाकर तनु की गई वायु एटेन्यूएटेड एयर का प्रयोग किया जाता है। और तीसरा इसमें पॉइंट है, सामान्यतः दो परसेंट ओ टू और अट्ठानवे परसेंट हीलियम का मिश्रण प्रयुक्त किया जाता है, जो ओ टू का उतना ही आंशिक दाब देता है जितना कि सामान्य वायु में एक वायुमंडलीय दाब पर ऑक्सीजन देता है। तो ये इसके अनुप्रयोग हैं। तो आप एक और बार देख लीजिए, ये आपके पांचों प्रश्न के उत्तर हैं। आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट भी खींच सकते हैं और आप इसे आराम से अपनी कॉपी में लिख लीजिए और इसकी तैयारी कर लीजिए। और ये आपका आज मैंने वर्क करा दिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।